जय हिंद, नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं अनुज एक बार फिर से आप सभी के साथ आप सभी का स्वागत करता हूं आपके आरडब्ल्यूए परिवार में। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से लाइव आ जाएंगे, शुरुआत करेंगे आज का सेशन। मैं आप लोगों से एक वादा करता हूं, आज के सेशन में जितने बच्चे आने वाले हैं लाइव, आप सारे बच्चे बिल्कुल मन लगा करके और अंदर से बेफिक्र हो जाइए कि अरे इंग्लिश सब्जेक्ट है, ये कैसे होगा। बहुत बढ़िया तरीके से और बहुत आराम से बिल्कुल बेसिक से चीजों को लेकर के चलेंगे, धीरे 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 करके हम लोग अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे। प्यारे बच्चों, इंग्लिश को समझने से पहले नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव, बहुत सारे ऐसे टॉपिक आएंगे जो आपको परेशान कर सकते हैं अगर आपने अपना इंग्लिश का फाउंडेशन अच्छा नहीं करा, यानी कि Basics of English Grammar. तो प्यारे बच्चों, होता क्या है कि जब भी हम इंग्लिश की शुरुआत करते हैं, इंग्लिश को पढ़ना शुरू करते हैं, तो सीधा नाउन टॉपिक खोलते हैं और पढ़ना शुरू कर देते हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट खोलते हैं, उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। मगर जब आती है कि सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करो कौन है, ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करो कौन है, वर्ब कहां पर है, बहुत सारे सवाल ऐसे, तो वो हम लोग वहां पर क्या है नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि हमने Basics of English Grammar को पढ़ा ही नहीं, हमने वो कॉन्सेप्ट नहीं पढ़े जो हमें मजबूत बनाएंगे, राइट। इसीलिए आपका जो सेशन होगा वो हर उस बच्चे के लिए होगा जो ये सोच रहा है कि अब से मेरी शुरुआत इंग्लिश से होने वाली है और यहां से सर की क्लास है, अब मुझे बहुत अच्छा करना है, बहुत अच्छा स्कोर करना है। देखिए, जब भी मैं पढ़ाना शुरू करूंगा तो मेरे दिमाग में एक बात रहेगी जिसको सुनकर आप सारे बच्चे बहुत खुश होने वाले हैं। मैं हर उस बच्चे पर विशेष ध्यान दूंगा जो नया है, जो सीखना चाह रहा है, विशेष ध्यान उस पर, और जिसको आता है उसको और अच्छा करने की कोशिश करूंगा मैं, राइट। तो आप दोनों जो भी बच्चे जिस भी लेवल के हों, जिस भी लेवल पर अपनी तैयारी कर रहे हैं, आपको बहुत मजा आने वाला है आज के इस सेशन में, राइट। तो सारे लोग एक बार तैयार हैं, टेंशन नहीं लेनी, मस्त होकर, बिंदास होकर, खुश होकर पढ़ना है, क्योंकि जब हम खुश होते हैं ना तो हमारा दिमाग बहुत तेज काम करता है। और बस आप सारे बच्चे चेहरे पर स्माइल ले आइए और बस हम पढ़ाना शुरू करते हैं। भरोसा रखना है दोस्तों, आप जैसे कहेंगे वैसे हम आपके लिए साथ मेहनत करने को तैयार हैं। बस आप भरोसा रखिए और एक कॉपी और एक पेन लेकर बैठ जाइए और पूरा जो एक घंटा है आज आप पूरे मन से दे दीजिए। फिर देखिए कल की क्लास आने के लिए आप खुद ही इंतजार करोगे, सर कल की क्लास कब आने वाली है। बिल्कुल बिल्कुल यही स्माइल आपके चेहरे पर रहनी चाहिए। बहुत शानदार बेटा। अब मैं सेशन को शुरू करता हूं, थोड़ा सा आपको परिचय दे देता हूं आज का कि हम अफसर बैच का आज एक डेमो मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। और हमारा जो बैच है वो जो है आप सारे बच्चे इस बैच में इनरोल कर लेंगे।
और इसके लिए आपको जो कूपन कोड यूज करना होगा वो nda 20 करना पड़ेगा। ये आपके जो अफसर बैच है उसकी पहली डेमो क्लास है, राइट, जिसका टाइम टेबल आपके सामने ये है। सुबह 8 बजे फिजिक्स की क्लास है, केमिस्ट्री बायो 3 बजे है आपकी, 4 बजे अरुण सर आपके लिए ज्योग्राफी स्टैटिक जी के करंट अफेयर लेंगे, 6 बजे मेरा टाइम आ गया है इंग्लिश का, दुर्गेश सर आपके लिए हिस्ट्री पॉलिटी कराएंगे, और और शाम को रात को आपको होगी क्लास मैथ्स की, ठीक है। अब ये हमने यहां पर आपको थोड़ा सा बताया। अब प्यारे बच्चों, आपसे मैंने कहा कि बस शुरुआत करेंगे बिल्कुल स्टार्टिंग से, बिल्कुल बेसिक से। तो सबसे पहला एक बहुत ही शानदार सवाल मेरा आप लोगों से आ जाता है, आज देखना कितना मजा आएगा आपको क्लास में। एक एक चीजें इस इंग्लिश को ही पकड़ लेते हैं, ये हमें बहुत डराती है, राइट, इस इंग्लिश को ही पकड़ते हैं। तो मेरा आप लोगों से सवाल है कि बच्चों बताओ आप इंग्लिश से क्या समझते हो, इंग्लिश क्या है, क्या समझते हो आप इंग्लिश से? जब भी इंग्लिश की बात आती है तो एकदम डर जाते हैं, इंग्लिश के बारे में क्या सोचते हो, क्या है इंग्लिश? चलो सवाल, मैं सवाल बहुत पूछता हूं, ध्यान रखना, क्योंकि मैं आपके अंदर से जो भी आपका ज्ञान है ना वो उसको निकालना चाहता हूं, वो झिझक जो है खत्म करना चाहता हूं। गलत करेंगे सही करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ये क्लास है आपके भाई की, घर में बैठे हो आप यार, घर में बैठे हो, कोई शर्माने की जरूरत नहीं है। बताओ, बहुत बढ़िया, देखो यहां पर एक बच्चे का जवाब भी आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो यहां पर बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब देना शुरू कर दिया कि सर इंग्लिश क्या है, इंग्लिश एक भाषा है, इंग्लिश एक लैंग्वेज है। बहुत बढ़िया, मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। देखो ये ही क्लास का मजा होता है, है ना। ऐसा नहीं कि बस मैं ही पढ़ाना शुरू कर दिया, बस मैं ही पढ़ा रहा हूं, आकर पढ़ा के चला गया। आप लोगों से भी कम्युनिकेशन करना है, तभी तो मजा आएगा पढ़ाने में। तो बहुत बढ़िया आप लोगों ने जवाब दिया, इंग्लिश से डर नहीं लगेगा आप, आज के बाद खत्म डर। तो आप लोगों ने बहुत बढ़िया जवाब दिया कि इंग्लिश क्या है, एक लैंग्वेज है, इंग्लिश इज अ लैंग्वेज. समझते हुए चलिएगा, बहुत बढ़िया प्रेजेंटेशन आएगी। आप अभी मैं आप लोगों से बनवा रहा हूं, चार्ट के थ्रू आपको पढ़ाऊंगा, मजा आएगा। अब देखना, अब आप मुझे ये तीसरा पॉइंट मेरा आप लोगों से सवाल है, ये आप लोगों ने जवाब दिया इंग्लिश एक लैंग्वेज है, इंग्लिश एक भाषा है। तीसरा सवाल मेरा आप लोगों से यहां पर यह आ जाता है कि इंग्लिश लैंग्वेज है, मगर तीसरा सवाल यह है कि आप मुझे मुझे बताइए कि जो आपका लैंग्वेज है वो कहां से आई, बताइए। तीसरा सवाल मेरा आप लोगों से, जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, किसी बच्चे ने यहां पर आंसर भी दिया है, वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यस, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार। इंग्लैंड से आई है, ब्रिटेन से आई है, <laughs> बहुत बढ़िया। देखो किसी किसी बच्चे का यहां पर बीच में सही आंसर ही मुझे देखने को मिल रहा है। देखो बेटा, जब भी हम किसी भाषा को बोलते हैं तो उसके पीछे क्या होता है, ध्वनि होती है, साउंड होती है, तभी तो आप भाषा को बोलेंगे। तो आपका जो तीसरा सवाल है उसका जवाब क्या रहेगा कि इंग्लिश कहां से आई है बच्चों, आपके साउंड से आई है। किससे आई है? साउंड से आई है। बात समझते हुए चलिएगा, ठीक है।
अब बच्चों इसके बाद एक और कनेक्ट, इसका कनेक्शन बिठाते हैं। हमने समझा इंग्लिश एक भाषा है, लैंग्वेज है, लैंग्वेज कहां से आई है, साउंड से आई है, साउंड किससे बना। अब तीसरा चौथा सवाल मेरा आपसे यहां पर यह आ जाता है, देखिएगा हर एक चीज आप बनाते हुए चलेंगे, कड़ी से कड़ी जोड़ेंगे, सब्जेक्ट पर आएंगे, सब्जेक्ट पर भी आएंगे, ऑब्जेक्ट पर भी आएंगे। आज आपको एक्चुअल में पता चलने वाला है कि कहां से हम चीजों को बनाते हुए चलेंगे। बहुत अच्छे तरीके से पूरा फाउंडेशन ऐसा कर दूंगा कि इंग्लिश में कभी भी जो भी पढ़ोगे आपको समझते हुए चल, चल पाएंगे आप। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहां पर मेरे पास आ रहा है जवाब, बहुत शानदार। इंग्लिश एक भाषा है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं। लैंग्वेज कहां से आई आपकी, साउंड से आई, और साउंड आपके आए बच्चों लेटर से। किससे आए बेटा आपके? लेटर से। किससे आए बेटा आपके? लेटर से। बात समझ में आ रही है आपको? यहां पर लिख देता हूं मैं, ठीक है, बात सबको समझ में आ रही है, ठीक है। तो अभी हमने क्या समझा कि इंग्लिश क्या है, एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज कहां से आई, साउंड से आई, और साउंड कहां से बना आपका, लेटर से। यहां तक एकदम क्लियर, चारों स्टेप। अब हम लोग क्या काम करते हैं, इस लेटर को पकड़ते हैं, है ना, इस लेटर को पकड़ते हैं, एक एक चीज से चीजें बनाते हुए चलेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। अब बच्चों देखो, लेटर के बारे में हम लोग जब भी बात करते हैं तो आप मुझे बताइए कि लेटर से आप लोग क्या क्या समझते हैं, लेटर क्या होता है बताइए, जल्दी से बताएं सारे बच्चे। यस, हम्म, क्या होता है लेटर? अच्छा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यस यस, बहुत सुंदर। अरे बचपन से पढ़ते आए हो, क्या होते हैं लेटर आपके? अरे भाई ये एबीसी पढ़ते हो ना, ए बी सी डी, ये पढ़ते हैं, यही तो लेटर होते हैं। यस और नो बोलो बेटा, यही तो हमारे लेटर होते हैं, ए बी सी डी, ये क्या है हमारे सारे लेटर। अच्छा, जब भी हमने लेटर को पढ़ा होगा तो आपने एक चीज बहुत बढ़िया देखी होगी इसके बारे में, क्या कि लेटर को हमने डिवाइड करना भी सीख लिया था जब हम सिक्स सेवन्थ या एट्थ या नाइन्थ या टेंथ क्लास में थे, कि हमने अपने लेटर को डिवाइड किया था दो भागों में। पहला था हमारा वाउल और दूसरा था हमारा कॉन्सोनेंट। क्या था बच्चों? दूसरा क्या था हमारा? कॉन्सोनेंट। यानी कि आप इसको वाउल्स में डिवाइड करते हैं और कॉन्सोनेंट्स में इसको डिवाइड करते हैं। अब कॉन्सोनेंट के बारे में तो आपको बहुत अच्छे से पता है, वाउल्स के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता है, तो चलो मुझे थोड़ा सा बताओ कि क्या होते हैं वाउल्स और क्या होते हैं कॉन्सोनेंट। आप इसको क्या बोलते हैं? वोवल भी बोलते हैं ना। थोड़ा सा चीजें जब एडवांस होती है मॉडर्न इंग्लिश में, आप इसको अब थोड़ा सा इसको वाउल बोला जाने लगा है, है ना। वो धीरे धीरे आप लोग मेरे साथ सीख जाएंगे। बहुत अच्छे, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अब देखो बच्चों, हमने जैसी बात करी तो आपने बोला ए ई आई ओ यू, ठीक है। और जब भी हमने कॉन्सोनेंट के बारे में बात करी तो आपने बताया सर बी हो गया, सी हो गया, है ना, डी हो गया, इस तरीके से जेड तक, राइट। अच्छा, इतना हो जाने के बाद एक बहुत इंटरेस्टिंग आपको फैक्ट बताता हूं, किसके बारे में, लेटर के बारे में, कि आप जब भी किसी के सामने पूछोगे ना तो आपको, आपने अगर एक जवाब दिया, सामने वाला कहेगा हाँ भाई वाह, ये तो वास्तव में बहुत अच्छा तरीके से जानता है, और आप सारे बच्चे मेरी बात से एग्री भी करना। बच्चों क्या आप आसान भाषा में मैं आपको बताता हूं, अगर मैं आपके सामने बी को लिख दूं, अगर मैं आपके सामने सी को लिख दूं और आपसे कह दूं कि इसको तोड़ दो, क्या आप इसको तोड़ पाओगे? यस और नो? मैं आपसे कहूं कि बी के भाग कर दो, तो क्या कर पाओगे इसके भाग? बोलो, यस और नो? अच्छा, बस इसके बाद मैं वो चेंज कर दूंगा, स्लाइड चेंज कर दूंगा, है ना, थोड़ा डार्क कर देता हूं इसको, ठीक है, ठीक है, ओके, है, बिल्कुल सही जवाब आपने, है ना, बिल्कुल। देखो बच्चों, जो लेटर होता है ना वो हमारा, वो क्या होता है, एक अनब्रेकेबल यूनिट होती है, अनब्रेकेबल यूनिट, जिसको आप, जिसको आप, जिसको आप आसान भाषा में जिसको आप तोड़ नहीं सकते, तोड़ नहीं सकते, जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते। और भाई सही बात है, अगर आपसे कोई कहे कि भाई बी को तोड़ दो तो क्या तोड़ोगे? नहीं तोड़ सकते इसको, राइट। यहां तक एकदम पिक्चर क्लियर। अब इससे आगे जब मैं बढ़ूंगा तो आपको और ज्यादा मजा आएगा। अब आपको कहेगा हाँ, अब ये सर हमें अब और कनेक्ट कर पा रहे हैं। प्यारे बच्चों, क्या होता है कि हम एक एक करके लेटर तक पहुंच गए अपने। ये वही चीज है जो हम लोगों ने अच्छे से पढ़ी है। यहां से आपको लगने लगेगा हाँ सर यहां से तो हम लोग पढ़ते हुए आए हैं, बिल्कुल। तो यही मेरा तरीका है कि बिल्कुल एक एक स्टेप कर कर आपको वहां तक ले जाना जहां तक आपकी मंजिल है। प्यारे बच्चों, अगर मैं आप लोगों से कहूं बहुत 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 बेसिक चीज कि अगर देखो आप ही बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। अगर मैंने सामने यहां सी लिखा, फिर आपके सामने मैंने यहां ए लिख दिया, फिर मैंने आपसे कहा आर, और आपसे मैंने कहा कि ये बताओ सी क्या है, आपने कहा सर लेटर है। मैंने कहा ए क्या है, आपने बोला सर लेटर है। अब मैंने कहा भाई ये आर क्या है, आपने बोला लेटर है। मैंने कहा एक काम करो, इन तीनों को जोड़ दो तो क्या बनेगा? कमेंट बॉक्स में लिखना, बहुत आसान सा क्वेश्चन, कमेंट बॉक्स में लिखकर दिखाओ क्या बनेगा, जल्दी बताओ। कार बनेगा, कार बनेगा, बहुत आसान। आपने सर बिल्कुल सही बताया बच्चों कि अगर हम इन लेटर को कंबाइन करते हैं, अगर हम इन लेटर को आपस में कंबाइन कर देते हैं, अगर हम इसको कंबाइन कर देते हैं तो क्या बनेगा। अब ये मैं आपसे कहूं कि कार क्या है, तो आप क्या बोलोगे? सर बहुत आसान है, कार एक शब्द है, एक वर्ड है। सारे बच्चे मुझे बताओ, यहां तक चैन में आपको मजा आया? यस और नो? मजा आ गया लिख दो कमेंट बॉक्स में एक बार सारे बच्चे फटाफट से, है ना। अब आप लोगों ने कितने आसानी से इस कड़ी को यहां से लेकर यहां तक लेकर के आए, शब्द तक।
अभी मैं बोर्ड चेंज कर रहा हूं, टेंशन मत लो, ऐसी पीपीटी दिखाऊंगा कि दिल खुश ना हो जाए आपका तो मुझसे कहना, ठीक है, दिल खुश हो जाएगा आपका। अभी इसको डार्क कर दूंगा मैं, टेंशन मत लो, क्योंकि अगर मैं अभी हटाऊंगा ना यहां से तो वो फिर वो जो है फिर सारा दोबारा लिखना पड़ेगा। मजा आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार। अब देखो बेटा, अब क्या होता है, हमने इंग्लिश से लेकर हम वर्ड तक आ गए। अभी मैं आपको पीपीटी पे ले चलता हूं। देखो यही वो पीपीटी है जो हमने बनाई। मैं कह रहा हूं ना, ऐसी प्रेजेंटेशन आपके सामने आएगी कि आप इंग्लिश को मैपिंग कर करके बनाना सीख जाओगे। जब मैं नाउन पढ़ाऊंगा ना, मैं प्रोनाउन पढ़ाऊंगा, तब भी आपको डायग्राम के थ्रू पढ़ाना शुरू करूंगा। इंग्लिश को हम डायग्राम के थ्रू पढ़ना शुरू करेंगे अब, राइट। हर एक वर्ड हमारे माइंड में होगा कि नाउन है, पहला रूल है, प्लूरल नाउन है, इसका पहला पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये, तीसरा पॉइंट ये। यानी कि जब भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी आप फटाफट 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 वो डायग्राम सब बना दोगे। कोई रूल आपके, कोई रूल ऐसा होगा ही नहीं जो आपसे आप भूल जाओ, सब आपको यह याद रहेगा, राइट। अब देखो ये आपको क्लियर यहां पर नजर आ रहा होगा। तो प्यारे बच्चों, मैं चाहता तो आपके सामने इसको लिख देता, मतलब पहली स्लाइड ये लेकर के आ जाता, मगर मैंने जान करके आपको आपसे काम करवाया है, क्योंकि मैं काम करवाने में विश्वास रखता हूं, क्योंकि अगर आप करोगे ना तब आप सीखोगे। अब आप सोते हुए बता दोगे इंग्लिश क्या है, लैंग्वेज है, लैंग्वेज कहां से, साउंड से आई, साउंड कहां से आई, लेटर से आई, लेटर को जोड़ेंगे तो क्या बनेंगे, शब्द बनेंगे, वर्ड बनेंगे। तो चैन आप लोगों ने जोड़ी, बहुत शानदार। अब देखो इस चैन को मैं आपको यहां भी समझा देता हूं। जैसे सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, रिपीट करते हैं, रिवीजन करते हैं। इंग्लिश क्या है साहब, एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज किससे आई, साउंड से आई। देखो साउंड से आई। साउंड किससे आया आपका, किससे बना साउंड को, साउंड मतलब किससे बना, लेटर से बना, ठीक है। अब लेटर के बारे में क्या सर ने पॉइंट बताया था, उसको तोड़ नहीं सकते हैं, ये एक अनब्रेकेबल यूनिट है। अच्छा, लेटर को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड भी किया था, वाउल और कॉन्सोनेंट, जैसे ए ई आई ओ यू। इसको हम आगे पढ़ेंगे अच्छे तरीके से जब हम आर्टिकल पढ़ेंगे। कॉन्सोनेंट यानी कि बी सी मतलब जेड तक है ना, इनको छोड़ करके, ठीक है। अब हम यहां तक आ गए हैं, कहां तक आ गए, यहां तक आ गए वर्ड तक। अब हम लोग वर्ड को समझते हैं, ठीक है, समझते हुए चल रहे हैं सब, जोड़ते हुए चलिएगा, जोड़ते हुए चलिएगा। दोबारा कहोगे दोबारा बता दूंगा, बिल्कुल भी नहीं डरना है भाई, तुम्हारा सामने है, बस टेंशन मत लो आप। एक एक चीज को समझते हुए चलो, वो चीजें पढ़ो जो आपने कभी नहीं पढ़ी और जिससे जिसकी वजह से आप इंग्लिश को अच्छा नहीं कर पाए। देखना बहुत मजा आने वाला है बच्चों, विश्वास रखिएगा, एक एक चीज समझा दूंगा, दिन रात आप लोगों के लिए खड़ा रहूंगा, मगर आप बस विश्वास रखिएगा, ठीक है। अच्छा तो प्यारे बच्चों, हम आ गए अपने वर्ड के ऊपर। किस पर आ गए हम लोग, वर्ड के ऊपर आ गए। बात समझिएगा जरा। अब वर्ड के बारे में एक बहुत इंटरेस्टिंग बात करते हैं। मान लो मैंने एक वर्ड यहां से गर्ल को ही उठा लिया है, ठीक है। अब मैंने यहां पर लिखा I R G L. मुझे बताओ क्या ये कोई शब्द है?
I R G L. अभी दोबारा बताता हूं मोहम्मद अयान, मैं दोबारा बताऊंगा बेटा। एक बच्चे का कमेंट आया था अभी क्लास शुरू होने से पहले कि सर आपसे एक रिक्वेस्ट है। वो बड़ी उसने भयंकर रिक्वेस्ट जो है वो मेरे से कर दी। उसने कहा कि सर मेरा इंग्लिश का पेपर आप दे आना। <laughs> कितने शरारती बच्चे हैं। हाँ हैं, बोलो बेटा। यस, बहुत अच्छे। मुझे आप लोगों से ये, आप लोगों ने मेरा दिल जीत लिया। आप बिल्कुल सही कहा आपने, ये कोई शब्द नहीं है बच्चों। कोई भी वर्ड तभी वर्ड होगा जब वो एक प्रॉपर वे में लिखा होगा, ठीक है, उसका एक प्रॉपर ऑर्डर होगा। यानी कि ये हमारा कोई शब्द नहीं है, मगर अगर आप इसको प्रॉपर वे में लिखोगे, जैसे यहां पर लिखा हुआ है जी I R L, हाँ ये क्या है बच्चों, आपका एक शब्द है, ठीक है, ठीक है। तो इसके बारे में दो पॉइंट है। क्या है? पहला, अगर आपसे कोई पूछे वर्ड क्या है, तो आपने बता दिया कि सर ने बताया था ग्रुप ऑफ लेटर जो है वो वर्ड होता है। दूसरा पॉइंट सर ने अब आपको सिखा दिया। दूसरा पॉइंट क्या सिखाया सर ने आपको कि भाई इसका एक कंप्लीट सेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने कुछ भी लिख दिया, I R G L लिख दिया तो वो शब्द हो गया, वो शब्द नहीं हो सकता बेटा, राइट। अच्छा, इतनी बात मेरे प्यारे बच्चों आपको समझ में आ गई। अच्छा, अब यहां से मैं फिर से आपसे मेहनत करवाऊंगा। आप सारे बच्चे मेहनत करने के लिए तैयार हैं? यस बोल दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। फिर से मेहनत करेंगे हम, एक बार फिर से जो है वो स्लाइड लेता हूं मैं, तो इसका कलर चेंज कर दें या डार्क डार्क लिख दूं यहां से, सब्जेक्ट बैकग्राउंड, ये ये ले लूं या ब्लैक ले लूं? चलो ब्लैक ले लेते हैं, चलो डन। अब देखो बच्चों, हमने कहां तक आ गए थे हम लोग? शब्द तक आ गए थे। हाँ, हम शब्द तक आ गए थे आपके, है ना, वर्ड तक आ गए थे। अब बच्चों क्या होता है, जब हम वर्ड की बात करते हैं तो वर्ड को भी हमें डिवाइड करना पड़ेगा, वर्ड को भी हमें डिवाइड करना पड़ेगा। वर्ड को हम लोग थ्री सेक्शन में डिवाइड कर सकते हैं, समझिएगा जरा। अब ये वो शब्द मैं आपको बता रहा हूं जो आपने बहुत सुना होगा पर समझ में नहीं आया ये क्या होता है, है ना, है ना। पहला जो है आपका वो है आपका फ्रेज, ठीक है। दूसरा है आपका क्लॉज, और तीसरा रहता है आपका सेंटेंस। और सारी कहानी यहां से शुरू होगी। लेकिन क्योंकि आप क्लास में पढ़ रहे हैं, आप आरडब्ल्यूए के बच्चे हैं, तो आपको ये पता तो होना चाहिए कि भाई फ्रेज क्या होता है और क्लॉज क्या होता है, राइट। बच्चों देखो, जब हम वर्ड के ग्रुप बनाना शुरू करते हैं, अभी हमने लेटर से वर्ड तक बना गए, वर्ड से हम आगे की कहानी लेकर के चलते हैं। बच्चों जब हम वर्ड के ग्रुप बनाना शुरू करते हैं तो हमारे सामने कुछ चीजें आती हैं। जैसे पहला आता है फ्रेज। अब आप बोलोगे सर फ्रेज क्या है, सुनिएगा जरा ध्यान से। मान लो मैंने आप में से किसी भी दो बच्चे का नाम उठा लिया, जैसे मैंने उठा लिया आदित्य, राइट, आदित्य एंड अयान, ठीक है। मैंने आपके सामने दो शब्द यहां पर रख दिए, राइट। अब आपके मन में एक सवाल आएगा, बहुत समझना बेटा, मजे में समझना, बिल्कुल कॉपी पेन साइड में रख दो, जब लिखने की बात होगी तो पीडीएफ आपको मिलेगा, टेंशन मत लो। जब लिखने के लिए मैं कहूंगा तब आपको लिखना, अभी सिर्फ सुनना है, कम्युनिकेट करना है अपने टीचर से, अपने भाई से। देखो हमने यहाँ ग्रुप ऑफ वर्ड तो लिखा, मगर क्या इसका मीनिंग है कोई? अगर मैं आपसे बोलूं आदित्य और अयान, इतना बोल के खत्म कर दूं बात, तो क्या आप कोई मीनिंग निकाल पाओगे? यस और नो बताओ। बिल्कुल बिल्कुल, अभी दोबारा बताएंगे, टेंशन मत लो, रिपीट करेंगे बेटा, रिपीट करेंगे, पहले लास्ट पॉइंट तक आ जाए, है ना, फिर रिपीट कर देंगे। नहीं आ पा रहे? यस। तो जिसके ग्रुप ऑफ वर्ड से कोई अर्थ ना निकले, कोई मीनिंग ना आपके पास हो, वो क्या होता है? फ्रेज होता है। समझ में आ गया? इतना खतरनाक वर्ड था फ्रेज, अरे इंग्लिश में फ्रेज पढ़ क्या होता है? अरे भाई जिसका कोई अर्थ ना हो, जिसका कोई सेंस ना हो, वो क्या है? फ्रेज है। अब दूसरे टफ चीजों के ऊपर आ जाओ, मजा आता रहेगा आपको देखना, डर सारा निकाल दूंगा आज क्लास में। अब देखो, जब बात आती है क्लॉज की, सुनना जरा ध्यान से, तो सब्जेक्ट यानी कि जो काम को करता है या जिसके बारे में बात होती है, अभी सब्जेक्ट का लाइव एग्जांपल दूंगा, ठीक है ना, बहुत मजा आएगा भाई। सब्जेक्ट और वर्ब का एक कॉम्बिनेशन क्लॉज है। क्लॉज वो है जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ठीक है। जैसे मान लो मैं लिख देता हूं बर्ड्स फ्लाई। अब आप देखो यहां पर एक सब्जेक्ट है, काम करने वाला है, और एक वर्ब भी दे रखी है, तो ये क्या हो गया बेटा? क्लॉज हो गया। ये क्लॉज नहीं था क्योंकि ना तो इसमें वर्ब है, सब्जेक्ट तो मान लेते हैं चलो हम आदित्य और, मतलब कोई सेंस ही नहीं है इसका। समझ में आ रही बात? दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है? ये सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन हो गया, ये आपका क्या रह गया? केवल कोई इसका सेंस नहीं है, बस आपने जो वर्ड लिखे वो क्या हो गया आपके फ्रेज हो गए, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, ठीक है। अब तीसरी बात जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी इंग्लिश इसके बाद से ही शुरू होगी, वो है आपका प्यारे बच्चों सेंटेंस। सेंटेंस क्या होता है? आपके सामने मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, जैसे स्टूडेंट्स आर फ्लाइंग द काइट्स, यानी कि सर ने ग्रुप ऑफ वर्ड्स लिखा है, बहुत सारे अलग-अलग शब्दों को एक साथ मिला करके लिखा है।
और उसमें प्रॉपर तरीके से मीनिंग भी आ रहा है, एक अर्थ भी निकल रहा है, तो वो क्या कहलाएगा आपका? सेंटेंस कहलाएगा। राइट? यस और नो? अब क्लियर है बात? जिसका एक प्रॉपर मीनिंग होगा वो क्या कहलाएगा आपका? सेंटेंस कहलाएगा। यस और नो? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा बच्चों, सेंटेंस को हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहला रहेगा आपका, अब यहीं से ही हमारा सारा गेम शुरू। अब आप यहां पर बहुत ध्यान देना, यहां से हमारा सारा गेम शुरू होने वाला है। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। मैं आपसे बोल रहा था ना बेटा, पूरा फाउंडेशन इकट्ठा आपका अच्छा कर दूंगा मैं, एक एक चीज आपके पास रहेगी, एक एक चीज। ये प्रेडिकेट भी आपको पता होगा। अब आज की क्लास के बाद आपसे कोई पूछेगा ना प्रेडिकेट क्या होता है, आप उसको बताकर आना कि क्या होता है प्रेडिकेट, ठीक है। आपसे कोई पूछेगा ना सब्जेक्ट क्या होता है, अगर हम सब्जेक्ट तक आप आ, कोशिश करूंगा आ जाऊं आज, तो वो भी हम लोग उसको डिस्कस करके आएंगे, उसको बता कर आएंगे, ठीक है ना। बहुत मजा आने वाला है एकदम जबरदस्त तरीके से। अच्छा, एक सवाल अपना सेशन थोड़ा सा यहाँ पर एक बात बोलना चाहता हूँ। आप सारे बच्चे वोकैब के लिए परेशान थे, तो सुन लीजिए पहले पूरी बात, और सिर्फ एक बार बोलूंगा, इसके बाद अपनी क्लास पर आऊंगा सीधा, क्योंकि क्लास के बीच कोई और दूसरी बात नहीं, सिर्फ क्लास के बारे में। मेरी जो वोकैब की क्लास है वो सुबह नेट के इशू या किसी टेक्निकल इशू की वजह से वो नहीं हो पाई, इसीलिए आपकी कल ताजा ताजा क्लास कल सुबह सात बजे होगी और जीरो बफरिंग के साथ, मतलब बढ़िया तरीके से। जब हमारी क्लास एंड होने वाली होगी ना, तो हमारे एडिटर साहब उसका आपको लिंक कमेंट बॉक्स में डाल देंगे, तो आपको वो क्लास मिल जाएगी। तो कल आपकी सुबह सात बजे वोकैब की क्लास भी शुरू हो जाएगी। अब तो प्यारे बच्चों, मैंने आपसे क्या कहा कि सेंटेंस, तो प्यारे बच्चों सब्जेक्ट और हमने सेंटेंस को किसमें डिवाइड किया, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में, राइट। अब हम, अब मैं आपको वो चार्ट दिखाता हूं जहां से आप चीजों को कनेक्ट कर पाओगे। अब देखो बच्चों, अब देखो, अब इस स्लाइड में पढ़ लो, अब पढ़ने के लिए कुछ नहीं रह गया, सब आपको पता है। अब जो बच्चे कह रहे थे दोबारा से जो है बताना, देखो दोबारा से बता रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, यहां रिपीट भी कर दूंगा और स्लाइड आपको दिखा दूंगा। और बेटा ऐसे बने बनाए नोट्स आपको मिलेंगे, ऐसे नोट्स, समझ में आ रही बात? किसी किताब में आपको इस तरीके से एरो मार करके नहीं मिलेगा, ठीक है ना। ये प्यारे नोट्स बहुत मेहनत की गई है इनके साथ, ठीक है, और बहुत आसान भाषा में वो वो टॉपिक सिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो बच्चों को नहीं जल्दी से समझ में आते हैं, राइट। तो इन इन नोट्स को संजो करके रखना है और अपनी कॉपी में बिल्कुल बकायदा बहुत अच्छे तरीके से आपको बनाते हुए इसको चलना है, ठीक है बेटा। प्रॉमिस करना आप सारे बच्चे कि सर हम नोट्स जो है वो जरूर बनाएंगे आपके, बड़ा मजा आ रहा है नोट्स को देख करके। अब देख लो एक बार रिवीजन।
मैंने क्या बताया, वर्ड्स क्या होता है, ग्रुप ऑफ लेटर होता है जिसका एक कंप्लीट मीनिंग होता है। हमने वर्ड्स को बताया कि भाई अगर हम वर्ड्स को मिलाते हैं, जोड़ते हैं आपस में, ग्रुप बनाते हैं उसका, तो फ्रेज बनता है जिसका ग्रुप ऑफ वर्ड मतलब मतलब क्या होता है, इसका इनकम्प्लीट मीनिंग होता है, ठीक है। ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो होता है मगर कोई अर्थ नहीं होता। दूसरा क्लॉज जिसका अर्थ होता है जो सब्जेक्ट और वर्ब का एक कॉम्बिनेशन होता है। फिर हमने सेंटेंस के बारे में बात करी तो सेंटेंस क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जिसका एक प्रॉपर मीनिंग होता है, जिसका एक प्रॉपर मीनिंग होता है, वो पूरा अपना अर्थ स्पष्ट करता है और आपको हर चीज बात अच्छे से समझ में आ जाती है सेंटेंस के माध्यम से, राइट। इतनी बात सबको क्लियर है। अब बच्चों आपकी सुविधा के लिए, आपकी सुविधा के लिए यहां पर मैंने जो जो बातें बोली हैं उनकी डेफिनेशन भी आपको साथ साथ दी है, यानी कि आपको एक नंबर के, एक नंबर क्वालिटी के नोट्स आपको मिलेंगे। जैसे सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि इंग्लिश क्या है, तो दोबारा से रिवीजन कर लेते हैं, जो बच्चे रिवीजन के लिए बोल रहे हैं इसके थ्रू आपका दोबारा से रिवीजन हो जाएगा। English is a language which comes from sound and sound is made of symbols, और इन्हीं सिंबल्स को क्या बोला जाता है बच्चों आपका, these symbols are known as letters, ठीक है। तो ये सिंबल क्या है, लेटर ही है, ठीक है। वहां पर मैंने आपको लेटर बताया, तो यहाँ पर एक बात और एडिशन कही गई है कि sound is made of symbol, और इन्हीं सिंबल को क्या बोलते हैं, लेटर्स बोलते हैं। तो यानी कि लेटर और सिंबल सेम है। And these group of symbol are called alphabet. अब यहां पर एक टर्म आ गई अल्फाबेट, जिससे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो कहता है ना कि भाई basics of English grammar alphabet और इससे क्वेश्चन नहीं आता, तो अब आप देखो मैं आपको इस पर क्वेश्चन करके दिखाऊंगा, ठीक है। और वो क्वेश्चन जो एग्जाम में आए हुए हैं आपके, ठीक है ना, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन आपको मैं दिखाता हूं यहाँ पर। अब जरा समझना जरा ध्यान से, ये हमने डेफिनेशन पढ़ ली, वर्ड की डेफिनेशन, फ्रेज की डेफिनेशन हमने पढ़ लिया। वर्ड का बता देता हूं, a group of letter with complete sense, ठीक है। फ्रेज हमने आपको बता दिया, group of words without complete meaning, ठीक है, जैसे दो हमने नाम दिए थे यहाँ पर। और क्लॉज मैंने आपको बताया जहां पर सब्जेक्ट और वर्ब का एक कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। इसके बाद अब आपके सामने यहाँ दो प्रश्न है, ठीक है, मगर इन दोनों प्रश्नों को बताने से पहले मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूं, समझना जरा ध्यान से। देखो बेटा, जैसे ये जो लेटर हैं आपके, जैसे ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई हो गया और एफ हो गया, ठीक है। समझना, एक टर्म बीच में आ गई अल्फाबेट, उसको हम क्लियर करते हुए चल रहे हैं, और जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, A B C D E, ठीक है। अब देखो क्या होता है, ये हमारे लेटर हैं, है ना, ए से लेकर और पूरा आपका घूम जाए जेड तक, इस तरीके से। जब जैसे आप मान लो ये हमारे एक तरीके से फ्लावर है, ये हमारे फूल हैं, ठीक है, ये हमारे फूल हैं। देखो मेरी ड्राइंग थोड़ी सी अच्छी नहीं है तो आप लोग एडजस्ट कर लेना। अब मुझे बताओ, जब आप दुकान पर जाते हैं फूल लेने और कह देते हैं कि फूलों को एक आपस में धागे में पूरा पिरो दो, तो क्या बनता है? जब आप फूलों फूलों को पूरे धागे में पिरो देते हो तो क्या बनता है? सारे बच्चे मुझे बताएंगे। जितना प्रैक्टिकल समझोगे ना इंग्लिश को उतनी आसान होगी। बताओ माला बनती है। जब लेटर को आपस में कंबाइन कर दोगे, मिला दोगे और एक शब्द दोगे उसको, तो वो क्या कहलाएगा? अल्फाबेट कहलाएगा, जिसको आप हिंदी में क्या बोलते हैं? वर्णमाला। क्या बोलते हैं बेटा? वर्णमाला। बात समझ में आ रही है आपको? बात समझ में आ रही है? अच्छा, एक बात मैं आपको जो बताता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। यहां से एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप सारे बच्चे, सॉल्व कर देंगे, मुझे पक्का विश्वास है। देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है आपका अल्फाबेट और एक होता है मेरे प्यारे बच्चों अल्फाबेट्स। ये दोनों होते हैं, होते दोनों हैं, मगर जब आप वर्णमाला की बात करते हैं, जब आप वर्णमाला की बात करते हैं तो कभी भी इसमें एस नहीं जोड़ते। अगर आपने इसमें एस जोड़ा तो वो गलत हो जाएगा। यानी कि जब भी आप किसी भी सेंटेंस में, किसी भी वाक्य में अल्फाबेट यानी कि वहां वर्णमाला यूज करना चाहते हैं तो आप कभी भी उसमें एस को नहीं जोड़ेंगे। लेकिन अगर आप वर्णमाला को या अल्फाबेट्स को, सॉरी अल्फाबेट्स को अगर आप भाषाएं दिखाना चाह रहे हैं, क्योंकि इसका दूसरा मतलब होता है भाषाएं, अगर आप इसका अर्थ ये दिखाना चाह रहे हैं, भाषाएं दिखाना चाह रहे हैं, तब उस सिचुएशन में आप अल्फाबेट्स बोल सकते हैं। एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को करते हैं, आओ मेरे साथ, टेंशन नहीं लेनी बिल्कुल भी। ये दो क्वेश्चन हमारे साथ हैं, एक बार अपनी तरफ से इन दोनों क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिए। शाबाश, सब कर लोगे सब, मुझे पूरा विश्वास है, मुझे सब पर पूरा विश्वास है। बताइए, क्वेश्चन भी लगवाऊंगा अभी, चिंता चिंता नहीं करनी बिल्कुल भी। शाबाश, बोलो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ जी, सही करिए इसको, थोड़ा सा साइड में हो जाता हूं मैं। हम्म हम्म बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देखो बेटा, अब पहला वाला सेंटेंस हम लोग पढ़ते हैं, पहला वाला सेंटेंस पढ़ते हैं तो पहले वाले सेंटेंस में क्या कहा गया है? I learn my alphabets at the age of six. तो जब आप छह वर्ष के होंगे, सोच के जरा देखना, जब आप छह वर्ष के होंगे तो आप क्या सीख रहे होगे? वर्णमाला ना। और वर्णमाला में एस लगता है? कभी नहीं लगता। तो पहले वाले में क्या होगा? एस आपका हट जाएगा। बात समझ में आ गई? ठीक। दूसरा, there are many alphabet spoken in India. हमारे देश में बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं। तो यहां किस चीज का सेंस आया है? भाषाओं का सेंस आया है। और जब भाषाओं का सेंस आएगा तो क्या यूज करना होगा भाई? तो हमें अल्फाबेट्स का यूज करना होगा। ये आपने वो दो क्वेश्चन करे जो एग्जाम्स में आए हो। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा? एस को जोड़ना पड़ेगा। क्लियर है? एकदम क्लियर? सारे बच्चे बोलिए एक बार, क्लियर है?
एकदम प्रयागराज में। अच्छा ठीक है, मजा आया, यहां तक क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा। हाँ, जिसने नहीं बोला है द रियल गेम, ओके, तो रियल गेम वाले ने नहीं बोला है तो मैं इसको एक बार दोबारा बताता हूं, दोबारा सुनेंगे। एक बच्चा बोल रहा है, ओके, तो आ, मेरा आप जो आपका जो भी नाम है बेटा, एक्चुअल जो आपका जो भी वास्तविक नाम है, दोबारा से सुनिए। मैंने आपको बहुत आसान भाषा में दो चीजें बताई हैं। एक आपका, हम लेटर से अल्फाबेट पर आए ना, तो अल्फाबेट होता है और अल्फाबेट्स होता है। अल्फाबेट का अर्थ होता है वर्णमाला। दोबारा से सुन लीजिए, मैं आपसे कहा ना आप जितनी बार बोलोगे उतनी बार बताऊंगा, मगर ध्यान से सुनना, ऐसा नहीं कि आप जबरदस्ती जो है आ, मजे ले रहे हो, वो नहीं, वो नहीं करना है ना। टीचर को कभी परेशान मत करना, क्योंकि टीचर बहुत मेहनत करता है आप लोगों के लिए। दूसरा होता है अल्फाबेट्स, जिसका मतलब क्या होता है, भाषाएं। तो जब भाषाओं अर्थ होगा तब अल्फाबेट्स करेंगे, और जब अल्फाबेट अर्थ होगा तब, जब वर्णमाला अर्थ होगा तब अल्फाबेट करेंगे। तो बाबू यही तो यहां कहा गया है कि I learn, जब छह साल की आप आयु में होगे तो आपने क्या सीखा होगा, सिंपल सी बात है, वर्णमाला सीखी होगी, तो यहां से ऐसा हटाना पड़ेगा। और इंडिया जो देश है हमारा, इसमें बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं, तो यहां पर आप क्या करेंगे, अल्फाबेट्स कर देंगे। क्या कहते हो, क्लियर है? हाँ जी, नए साल की सभी को शुभकामनाएं। अब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब प्यारे बच्चों, इससे आगे है ना, तो ये देखो यहां पर आपको मैंने क्लियर भी कर दिया है, बहुत प्यारी पीडीएफ मिलेगी आपको, बहुत अच्छे तरीके से एनिमेशन के साथ पूरा, ठीक है। ये मैंने आपको यहां पर इसको क्लियर भी कर दिया है, मैंने मतलब आंसर भी आपको दे दिया है। अब प्यारे बच्चों, हम सेंटेंस तक आ गए थे, सब लोग चीजों को पकड़ते हुए चल रहे हैं ना, एकदम बढ़िया तरीके से। वर्ड से हमने फ्रेज को थोड़ा सा समझा, साइड में रख दिया, क्लॉज को थोड़ा सा हमने साइड में रख दिया। अब हम किस पर बात करेंगे, सेंटेंस, और यहीं से अपनी सारी शुरुआत करेंगे। तो सेंटेंस को हम लोग दो भागों में बांटेंगे, और आप सारे बच्चे, मैं वादा करता हूं, एक एक क्वेश्चन सॉल्व करोगे आज इस क्लास में, एक एक क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो सेंटेंस को हम लोग दो भागों में डिवाइड करेंगे, पहला होगा आपका सब्जेक्ट और दूसरा होगा आपका प्रेडिकेट, ठीक है। अभी हमारे एडिटर साहब आ जाएं, उनके सामने एकदम लाइव जो है वो करते हैं प्रैक्टिकल, ठीक है। उनको बुलाता हूं और आपको एक्सट्रीम लेवल पर जो है चीजें समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखो, प्रेडिकेट जो होता है ना हमारा, वो दो तरीके से हो सकता है, एक अकेला वर्ब भी हो सकता है और वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। मगर आपके मन में एक सवाल होगा कि सर प्रेडिकेट होता क्या है, ठीक है, प्रेडिकेट होता क्या है उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। जैसे मैं आपको दो एग्जाम्पल देता हूं। पहला एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं वही वाला जो मैंने आपको बताया था, बर्ड्स फ्लाई, पहला एग्जाम्पल, और दूसरा स्टूडेंट्स are flying the kites, right बच्चों। अब देखिए हम अब हम यहां पर समझते हैं कि आपका प्रेडिकेट क्या होता है। तो जैसा कि मैंने आपसे क्या कहा कि प्रेडिकेट क्या होता है, सब्जेक्ट के अलावा सेंटेंस का रेस्ट ऑफ द पार्ट, यानी कि आप पहले सब्जेक्ट को पकड़ लो और फिर जो भी सेंटेंस में बचा है वो क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया। कितना आसान है। जैसे ये हमारा सब्जेक्ट है, हमने पकड़ लिया, अब बचा हुआ पार्ट ये क्या हो गया हमारा, प्रेडिकेट हो गया। ये क्या हो गया हमारा, प्रेडिकेट हो गया। अब यहां पर सब्जेक्ट क्या है, काम करने वाला कौन है, छात्र है, स्टूडेंट्स। अब ये सारा part are flying the kites क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया। क्लियर हो रही बात बेटा? बायोलॉजी का भी क्लास चलेगा, टेंशन मत लो आप, सारी क्लासेस चलेंगी एक एक करके, टेंशन मत लो, धीरे धीरे सब चीजें आपको समझ में आ जाएंगी, है ना। एक दो दिन स्टार्टिंग में नहीं समझ में आता, फिर उसके बाद सब कुछ हमें समझ में आ जाता है कि कौन सी क्लास किस टाइम चलती है। बाकी अभी टाइम टेबल आपको मैंने दिखाया था, दोबारा बता दूंगा, ठीक है बेटा। अच्छा बाबू, सारी बातें जो है ना रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन, वो आप क्लास के खत्म होने से पांच मिनट पहले कर लो, दो मिनट पहले। अभी बाबू क्लास पर फोकस करो, है ना, क्योंकि आपका समय बड़ा कीमती है, आप पढ़ रहे हैं, मेरा भी समय बड़ा कीमती है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो अभी आप सारे बच्चे केवल पढ़ाई पर फोकस करेंगे और देखो पूरा मजे उठाएंगे टॉपिक के। सेंटेंस की डेफिनेशन मैंने आपको बता दी स्टार्टिंग में कि इसका एक प्रॉपर मीनिंग होता है, ठीक है, वो हमारा सेंटेंस होता है। अब देखना यहां पर मैं अभी सब्जेक्ट के बारे में आपसे बात करूंगा। मैं कह रहा हूं बहुत कुछ लाया हूं मेरे दोस्तों आप लोगों के लिए, बहुत कुछ लाया हूं मैं आप लोगों के लिए। तो यहां पर अभी जो हमारा अगला सवाल आएगा, अभी हमने प्रेडिकेट के बारे में जाना कि सर ने बताया कि सब्जेक्ट के अलावा जो रेस्ट ऑफ द पार्ट होता है वो हमारा प्रेडिकेट होता है, राइट। अभी हम लोग एक काम करते हैं, सबसे पहले एक सब्जेक्ट को ही समझ लेते हैं, फिर मैं आपको एक्सरसाइज करवाऊंगा क्लास के अंदर ही सब्जेक्ट, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को आइडेंटिफाई करने की, ठीक है ना। अब सुनिएगा जरा ध्यान से, मैं एक एक सेकंड ना मैं उनको बुला लेता हूँ, हमारे जो एडिटर साहब हैं उनको बुला लेता हूँ, एक सेकंड रुकना। हमारे एडिटर साहब जो हैं वो थोड़ा शर्मा गए हैं, मैं उनको कैमरे के सामने लाना चाह रहा था। आ जाओ, आ जाओ। देखो भाई एक मिनट आना भाई, यहाँ पर आ जाओ, कोई भी, कोई भी आ जाओ, कोई भी सामने आ जाओ। देखो भाई, अब आप ये मान लीजिए ये हमारे एक भाई हैं, ठीक है, हम प्रैक्टिकल करते हैं क्लास में, पहली क्लास में भी कराता और आज की क्लास में भी करेंगे, इंग्लिश से प्यार हो जाएगा। एक आपके सामने ये जो है इमेज है, मैं आपको ऐसी धक्का दूंगा, आप कोने में जाकर गिरोगे बहुत बुरी तरीके से, दे दूं ऐसी धक्का? <laughs> तो ऐसी मैं सोच रहा हूं, बच्चों बताओ ऐसी धक्का दूं मैं हमारे भाई को, छोटे भाई को, हैं बोलो यस और नो?
नहीं <laughs> ठीक है ठीक है। देखो मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, इसने तो खैर बहुत बुरी तरह फेंक के मारा है सामने वाले भाई को, हम ऐसा नहीं करेंगे। अब क्या होता है कि जैसे मैं कोई हूं, मेरा नाम है अनुज और आपका नाम नवीन, नवीन भाई। अब मैं क्या काम करता हूं मुझे मत बताओ मैं कौन हूं, ठीक है, बस मेरा नाम है अनुज और मैं नवीन भाई। अब मैंने कुछ नहीं करा, मैंने नवीन भाई को पकड़ा और इतनी बुरी तरीके से नहीं, थोड़ा सा ऐसे उनको धक्का दे दिया। अब क्या है कि जैसी मैंने कोई एक्शन करा, समझ में आ रही बात, तो नवीन भाई आप पीछे हुए थे अभी, है ना, तो क्या होता है कि जो सब्जेक्ट होता है वो जो काम करता है, है ना, उसका असर जिस पर जाता है वो ऑब्जेक्ट होता है, और जो एक्शन करता है वो कौन होता है, सब्जेक्ट होता है। बस इतनी सी आपकी चाहिए है ना। अब देखो ये हमने प्रैक्टिकल जो है वो थोड़ा सा क्लास में आपको करके दिखाया है ना, तो ये था। अभी ये जो आपके सामने इमेज नजर आ रही है ना बच्चों, ये आपका प्रैक्टिकल एग्जांपल ऑफ सब्जेक्ट है। जब हम ऑब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे तो मैं आपको ऑब्जेक्ट के बारे में भी लेकर के आऊंगा, ठीक है ना। तो हमने सब्जेक्ट के बारे में क्या समझा मेरे प्यारे बच्चों, कि जो एक्शन करता है। अब धक्का किसने दिया था? अनुज ने दिया था। किसने दिया था? अनुज ने दिया था। कहां लिखूं, यहां, इससे पहले या यहीं लिख देता हूं। धक्का किसने दिया था? अनुज ने दिया था, अनुज, ठीक है। और किसे दिया? नवीन को दिया। तो अनुज पुश्ड नवीन। मैंने क्या करा? नवीन को पुश करा। तो काम करने वाला कौन था? बोलो यार, काम करने वाला कौन था? सारे बच्चे मुझे बताओ फटाफट से, बोलो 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 बोलो, काम करने वाला कौन था? सीख गए आप लोग, बहुत अच्छा। अनुज कौन है? ग्रामर की भाषा में सब्जेक्ट है। क्लियर है बात? तो यानी कि जो एक्शन को करता है वो सब्जेक्ट होता है। इस इमेज को मैं दोबारा लगाऊंगा कल की क्लास में जब हमारा ऑब्जेक्ट चलेगा। तो जो ये भाई साहब है ना, जिन्होंने एक्शन को रिसीव किया है, धक्का, वो दर्द महसूस किया है गिरने का, वो कौन होगा? हमारा ऑब्जेक्ट होगा। बात समझ में आ रही है? अब यस, बहुत बढ़िया, थैंक यू भाई, थैंक यू। अब प्यारे बच्चों, अब दूसरी बात सब्जेक्ट के बारे में एक और आ जाती है, जरा समझना जरा ध्यान से। हमने ये बहुत अच्छे से समझ लिया कि सब्जेक्ट एक काम करने वाला बंदा होता है, जो एक्शन करता है वो हमारा सब्जेक्ट होता है। लेकिन एक बात और भी कही जाती है सब्जेक्ट के बारे में, वो भी जरा ध्यान से सुन लो बच्चों। सब्जेक्ट वो भी है जो एक्शन करता है, सब्जेक्ट वो भी है जिसके बारे में हम बात कर रहे होते हैं। जैसे सपोज कीजिए मैंने यहां पर, यहीं पर आ जाते हैं पीपीटी में, यहां पर मैंने आपके सामने एक एग्जाम्पल लिखा कि जैसे नवीन को ही ले लेते हैं, Naveen is playing cricket. Naveen क्या है? क्रिकेट खेल रहा है। आपको पता है कि भाई यहां काम करने वाला कौन है? सब्जेक्ट नवीन है। नवीन एक क्या कर रहा है? एक्शन को कर रहा है। तो सब्जेक्ट क्या होता है? जो एक एक्शन को परफॉर्म करता है, ठीक है। एक बात, लेकिन अगर मैं आपके सामने एक बात और लिख दूं कि नवीन is a smart boy, तो क्या नवीन सेकंड सेंटेंस में सब्जेक्ट नहीं होगा? बिल्कुल होगा। लेकिन क्या नवीन कोई एक्शन कर रहा है? सेकंड सेंटेंस में क्या नवीन कोई एक्शन कर रहा है? यस और नो के बारे में बताएंगे, सिर्फ यस और नो बताइए। हाँ, नहीं कर रहा, बहुत बढ़िया। अब ये एक्शन कर भी नहीं रहा है, फिर भी ये क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया। यानी कि दो बातें हम कहेंगे सब्जेक्ट के बारे में कि सब्जेक्ट क्या होता है, जो किसी एक्शन को करता है और जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं, है ना। हुम और which we talk about, we talk about, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं वो क्या होता है, हमारा सब्जेक्ट होता है या जो किसी एक्शन को करता है। राइट, क्लियर है बात मेरे बच्चों? बहुत बढ़िया। तो अभी हमने सब्जेक्ट के बारे में जाना, जो काम को करता है या जिसके बारे में बात हो रही होती है। हमने प्रेडिकेट के बारे में जान लिया कि प्रेडिकेट क्या होता है, सब्जेक्ट के अलावा सेंटेंस का रेस्ट ऑफ द पार्ट होता है। तो मेरे शेरों, एक बार हुंकार भर के कह दो कि क्वेश्चन करने के लिए तैयार हो। आपके सामने कुछ क्वेश्चन होंगे आठ से नौ, जिसमें आपको सिर्फ यह बताना है कि सब्जेक्ट क्या है और प्रेडिकेट क्या है, बस। तैयार हो? सीखेंगे और इंप्लीमेंट करेंगे क्लास के अंदर। वो चीजें आज आपको समझाई हैं, वो चीजें बताई हैं जिससे बच्चे हमेशा भागते थे, ठीक है। मैंने वही चीज आकर नहीं शुरू करी कि नाउन क्या होता है और नाउन ये वो, तुमने बचपन से पढ़ते आए हो नाउन। बहुत बढ़िया है मेरा नाउन। प्रोनाउन ऐसा पढ़ाऊंगा कि ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट बताऊंगा ना प्रोनाउन के, मजा आ जाएगा तुम लोगों को। लेकिन खुद को चैलेंज कराया मैंने, खुद को चैलेंज किया है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये वो बच्चा है जो बारहवीं पास करके आया है, इसका फाउंडेशन पहले मुझे अच्छा बनाना है। ये मैंने खुद से बोला है मिरर के सामने खड़े होकर कि अनुज तेरे को पहले इनका फाउंडेशन अच्छा करना है, चाहे इनको कितनी भी दिक्कत क्यों ना हो, लेकिन जो पढ़ाऊंगा वही पढ़ाऊंगा जो एग्जाम तक आपके काम आएगा और आपको एग्जाम में अच्छा स्कोर कराएगा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ठीक है, ठीक है, क्लियर हो रही है बात आप सारे बच्चों को? अब ध्यान समझना, <clears throat> देखो तुम सारे शेर हो, तुम करोगे, ये तुम्हारे सामने एक एक्सरसाइज है। अब आप सारे बच्चों को मैं दो मिनट सिर्फ चुप रहूं के यहाँ आकर खड़ा रहूंगा। आप सारे बच्चों को पहला क्वेश्चन जिसको चैट करके आंसर लिखने हैं, करो। आपको क्या काम करना है, एक क्वेश्चन मैं करके दिखा रहा हूं सिर्फ, बाकी सारे तुम करोगे। जैसे पहला सेंटेंस द अर्थ, और ये वाला क्वेश्चन अभी आप लोग नहीं करेंगे, ये वाला मैं करूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर, एक एक करके। फोर छोड़ना है बाकी। सुनो, जैसे the earth moves round the sun, तो मेरे को बताना था कि सब्जेक्ट और प्रेडिकेट क्या है, तो आप मैंने बताया कि भाई ये जो अर्थ है, है ना, इसके बारे में बात हो रही है, एक्शन कर रही है, तो ये सब्जेक्ट हो गया। और बच्चों रेस्ट ऑफ द पार्ट क्या हो गया, पूरा अंडरलाइन पार्ट हमारा क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया, ठीक है। अब आप सारे बच्चे जो है वो क्वेश्चन नंबर फोर छोड़कर, वैसे अगर आपको लगता है फोर कर लोगे तो फोर भी करो, कोई दिक्कत नहीं है। ये सारे क्वेश्चन के जवाब दीजिए। चलो शाबाश, कम ऑन, करिए, सीखिए, सीखने आए हो सीख कर जाओगे। बहुत शानदार, सारे बच्चे लाइक ठोक दो एक बार फटाफट, मजा आ जाना चाहिए। और क्लास के बाद हर एक बच्चे का कमेंट मुझे चाहिए जो सच में सिलेक्शन लेना चाहता है कि आपको क्लास कैसी लगी। Thank you so much Mohammad Ayan, thank you so much. मैं थोड़ा सा साइड में हो जाता हूँ जी, करिए करिए करिए, अब ये आपका अभ्यास है, ये रण शुरू हो चुका है। बहुत अच्छे, सब लोग मेहनत करें, सब लोग, कोई शर्माएगा नहीं, अपनी क्लास है ये, अपनी क्लास है, कोई शर्माएगा नहीं। आंसर करो, टेंशन मत लो, तुम्हारे रिश्ते वाले कमेंट बॉक्स में नहीं बैठे आज, ठीक है, ससुराल वाले तुम्हारे कमेंट बॉक्स में नहीं बैठे, मजे में कमेंट करो, गलती होती है होने दो, ठीक है। आपके पढ़ाने का तरीका, हाँ भाई ठीक है ठीक है, अब आप सभी लोगों का प्यार है बेटा, ठीक है, बहुत शानदार। ये स्पीड चाहिए मुझे कमेंट्स की, ये स्पीड मुझे चाहिए। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार, वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। चलो अब मैं आप लोगों को ये एक्सरसाइज सॉल्व करवा देता हूं, ठीक है, चेक करना, ठीक है, और मुझे बताना किस किस का सही है। तो जो पहला क्वेश्चन था वो तो मैंने कर दिया। दूसरा फ्लावर्स, देखो फ्लावर्स कोई काम नहीं कर रहे, फ्लावर्स आर ब्यूटीफुल। ये देखो मैं काम करता हूं, ये जो सर्कल है इससे सब्जेक्ट बना देता हूं, अंडरलाइन कर देता हूं प्रेडिकेट, ठीक है, लिखना नहीं पड़ेगा बार बार। तो ये हमारा प्रेडिकेट हो गया, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। सन के बारे में बात कर रहे हैं, सन हमारा सब्जेक्ट हो गया, sets in the west predicate हो गया। फोर्थ पर आता हूं अभी, द अर्ली बर्ड, अब अर्ली बर्ड क्या हो गया हमारा सब्जेक्ट हो गया, कैच द वॉर्म्स प्रेडिकेट हो गया, राइट। अच्छा फोर्थ पर आता अ सिक रूम सब्जेक्ट हो गया, should be well aired predicate हो गया। इसी तरीके से the singing of the birds, अब देखो ये पूरा है, the singing of the birds पूरा सब्जेक्ट हो गया, डिलाइट अस प्रेडिकेट हो गया, ठीक है। इस्लामाबाद के बारे ये सब्जेक्ट हो गया, rest of the part predicate हो गया।
The the cackling of geese, है ना, ये क्या हो गया हमारा सब्जेक्ट हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर में मुझे बताएंगे सारे बच्चे, क्वेश्चन नंबर फोर में आप मुझे सारे बच्चे बताएंगे कि आप सब्जेक्ट को ढूंढ करके दिखाइए, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को क्वेश्चन नंबर फोर में। क्वेश्चन नंबर फोर में आप मुझे बताएंगे फटाफट से, जल्दी से। Yes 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 जी, बहुत बढ़िया, देखो बहुत बढ़िया। On the top of the hill, और बच्चों ये सही कर लीजिए यार, ये मैं भी कहूँ कि कुछ गड़बड़ है यहाँ पर, ये कैकलिंग होता है, है ना, कैकलिंग ऑफ गीज, ये इसको सही कर लो यार, ये टाइपिंग मिस्टेक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ उसको, यहाँ पर इस वाले वर्ड को यहाँ लिख देता हूँ, the cackling, the cackling of से, ठीक है, द कैकलिंग ऑफ गीज। चलो ये हो गया। अब देखो on the top of a hill lives a hermit. अब देखो हर्मिट के बारे में बात हो रही थी तो हर्मिट हो गया हमारा सब्जेक्ट, और on the top of the hill हमारा क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया। दिल जीत लिया मेरे दोस्तों तुम लोगों ने, बहुत शानदार यार, क्या बात है बच्चों। बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इस वाले में, फोर्थ क्वेश्चन में, वो यहां से सब उठा लेते हैं, हिल के बारे में बात हो रही है, इसके बारे, भाई सब्जेक्ट कौन है, हर्मिट है। वेरी नाइस मेरे दोस्तों, वेरी नाइस मेरे शेरों। अच्छा यहां पर जो है आपके चैट बॉक्स में सर कल की हो क्या आपका लिंक दे देना इनको। बच्चे मेरी बात को सुनेंगे जरा, अब मेरी बात को सिर्फ दो मिनट में आप लोगों के लूंगा, ठीक है, दो मिनट में आपकी बातों के लूंगा। एक तो आपकी जो वोकैब की क्लास है, सारे बच्चे ध्यान देंगे, जो आप वोकैब की क्लास के लिए परेशान हो रहे हो, सुनो, ऐसा मैंने आपको बता दिया ना सारी चीजें, क्या कि वोकैब की जो आपकी क्लास है वो कब है आपकी, कल सुबह सात बजे है, सुबह सात बजे वोकैब मंथन। और हर वो चीज इस वोकैब सेशन में होगी जिसके लिए आप सारे बच्चे एकदम चाहते हैं कि सर ये भी हो वोकैब में, वो भी हो। उसका लिंक हम लोग कमेंट बॉक्स में आपके चैट पिन कर देंगे, आप उसको जाकर के देख लीजिएगा, है ना। सुबह आपको कल सात बजे आना है, ठीक है, सुबह सात बजे आपको वोकैब मंथन में आना है, कल आपकी क्लास होगी वोकैब मंथन की, ठीक है साहब। अब इसके बाद आपको क्लास कैसी लगी, ये वाली क्लास पीडीएफ भी मिल जाए, पीडीएफ मिल जाएगी, हाँ पीडीएफ इनको मिल जाएगी आप सभी बच्चों को।
हाँ बिल्कुल मिल जाएगी। जैसे जो बच्चे अफसर बैच में एनरोल कर लेंगे उनको पीडीएफ मिल जाएगी, हर चीज मिलेगी आपको, टेंशन मत लो आप उस उस चीज को लेकर के, ठीक है। अच्छा सारे बच्चे एक चीज और ध्यान रखेंगे, अभी आप सारे बच्चे सुबह की क्लास का मैंने बता दिया, आज के सेशन के बारे में बता दिया, क्लास के बाद आपको ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताना है कि आपका क्लास कैसा लगा, क्योंकि क्लास में जितनी मेहनत लगी है ना वो बहुत अच्छी हो जाएगी जब मैं रात को सोने जाऊंगा और आप लोगों के कमेंट पढ़ूंगा। अब सारे बच्चे चैट बॉक्स में एक बार फटाफट से जय हिंद लिख दीजिए, है ना, और फिर मिलेंगे हम कल शाम को छह बजे, पहले सुबह सात बजे फिर शाम को। जी क्लास के बारे में बिल्कुल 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 ठीक है, हाँ जी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश, ठीक है ठीक है ठीक है, छोटा सा इसका वो बना देना, ठीक है बेटा, ठीक है, मजा आया आज की क्लास में? हाँ हाँ, किसी बच्चे का कोई भी छोटा मोट छोटा मोटा कोई भी डाउट हो तो वो आप वो भी पूछ लीजिए, है ना, कोई भी बात हो ऐसी, एक मिनट है हमारे पास, कोई पूछ ले तो बता देंगे हम आपको। लेकिन एक चीज मैं आपसे बोलूंगा, थैंक यू सो मच यार, आप लोगों ने इतना प्यार किया, थैंक यू सो मच, मैं बहुत आभारी हूं आपके प्यार का। बस एक चीज मैं आपसे कहूंगा कि कल सुबह आना यार एक बार वो कैप की क्लास में, फिर उसके बाद आप देखना कि क्या गजब और करते हैं आप लोगों के लिए। अच्छा बच्चों, सीखने का जो तरीका और अंदाज मैंने आपको बताया, ये आपको मजबूत करता हुआ चलेगा, फाउंडेशन है आपका ये, एक एक चीज मैंने आपको बताई, तो आप इस फाउंडेशन में खुद को मजबूत पाएंगे, बेहतर पाएंगे आने वाले समय में। तो मुझे आप लोगों का प्यार देख करके बड़ा अच्छा लगा और दिल से आप लोगों को धन्यवाद और तहे दिल से आप लोगों को शुक्रिया कहना चाहता हूं कि आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से चीजों को समझा भी, ठीक है। बाकी कल मैं आऊंगा वापस से, थोड़ा सा रिवीजन कराऊंगा दस मिनट, जिसके डाउट होंगे वो डाउट ले लेंगे हम उनके, और रिवीजन के बाद फिर वापस से हम लोग सब्जेक्ट से ही शुरू करेंगे। और कल मजा आएगा सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के बारे में लड़ाई करवाएंगे कल, ठीक है। तो खैर, तो लव यू ऑल मेरे बच्चों, कल मिलते हैं आप लोगों से सुबह सात बजे वोकैब मंथन क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम, बाय बाय, जय हिंद।